वीडियो और इस वीडियो में प्रोपर बात करें पर बिहार इंग के जितने बेस्टोंट है जो की यूजी सी के तहद आपका कॉंसेलिंग होने वाला रहेगा लेकिन उसका अभी तक अभी तक अफसीली अनॉसमेंट नहीं हो रखें बट उसके पहले आपको जानना चाहता है कि आपको कौन सा कॉलेज के लिए पार्टिक्ला चूज करना है और कौन सा कॉलेज का कितना कट अप जाता है तो आज हम बात के नाल पर कि टॉप टेन इंजिनरी कॉलेज जो बिहार में अबलेबल है उसकी कट अप किया जाएगी दूजाज 24 के लिए ठीक है और मैं आपको सबसे पर बात करते हैं हम लोग सबसे पहले जाना पड़ेगा कि अपको यह जाना पड़ेगा क्ट्बरcketा आपका कॉलेज के अलॉर्टमेंट होता है वो किस तरीका से होता है अगर आपको यह चीज पता रहेगी फिर आप जो है कि आपने च्राइश फिलिंग करोगा तो देखिए आपको रैंक काड एक मिला होगा कुछ इस तरीका से इसमें आपको यहां पर रैंक लिखा हुआ आग करते हैं तो आपका की तो आपको जानना पड़ा है कि जो इलॉटमेंट का प्रोसेस तरीका से होता है तो जब भी आप च्राइश पिलिंग करेंगे तो सबसे पहले आपका युवार रैंक रहता है युवार से जो कॉलेज का जितना कट अप जाता है उसके अंसार अगा फि इसको हटा करके अगर नहीं पीट कर पार तो फिन आपके पस वत्नमर को जो को चूज करोंगे और को उखद तरीका से उनको डिसक्स कि बागी तो विघ्र आपको देखना पड़ा है कि कौन सा प्थी के लिए कितना कटफ जाने हो रहेगा तो पाट करेंगे कि जो क्ट सबसे पहले एंड परतेंट यह पहले आप लोग जाने गए तो आप देखें को और जानना पड़ाँ कि जो सब्सक्राइब कि बाषब सब्सक्राइब सब्सक्राइब नाइस इन साने सब्सक्राइब चाहता हूं तो वो college कहीं न कहीं मुझे मिल जाए तो इन सारी बातों को ध्यान रखना पड़ेगा तो यहां पर हम discussion करेंगे तो यहां पर आपको इवार कटेगरी के बताएंगे चाहते हैं जिसका नाम में आपने की बख्यारपुर तो यहां पर देखोगे तो यहां पर दो सीचेंican करे ने इससे समझेगा तो यहां पर से यह 24 का लेटेस्ट डाटा है ठीक है तो इसके अंसार आप लोग को cut up जाएगा 10% कि इसी के आज पास अपका cut up जाएगा तो अगर मान लेजिए को कोई बच्चा है जो चाहता है कि मुझे यहां पे बक्तियापूर कॉलेज मिल जाए CAC ब्रांद ठीक है क्या मिल जाए आपको cut up के अंसार आपको को कॉलेज को स्लेक्टेशन करना है कि मुझे कौन सा को सेलीक करना है कि यह चार सके अंदर में इसको अपलाई करेगा तो कोई मुस्किन नहीं यह आपको मिल जाएगा ठीक है इसमें कोई दुरा नहीं है पर्टुकलर हम सी सी के लिए बात कर रहे हैं ध्यान दीजेगा अगर चार सा के अंदर में आपका युवार रहेंग है तो आपको यह मिल जाएगा लेकिन देखिए जैसे मैंने आपको यहा नहीं का रहेंक देखा जाएगा इतना है तो यह हमार पास होग यह किनो किसे में इतना हैं इतना ही लेकिन SC category होते हो भी इनका UR में rank कितना बना है 5619 तो यह 5619 से ही मिल सकता है और इससे ही मिल सकता है तो इसलिए आप देखे हो तो यहाँ पर जो मैंने लिख रहते हैं यह जितना data है यह pure अपका category वाइज है कि अगर कोई बच्चा मानलेजे कि UR से है मतलब वो category भी belong करता है मानलेज जगा SC category से वो belong करता है लेकिन इवार रैंक जो है उसका यह 2000 के आसपा से तो उसको यह particular college बक्तियापकों इंजिनिक college में CSE मिल जाएगा confirm ठीक है चुकि इसका cut-up जाएगा कि इसी के आसपा जाता है यह previous year का जो cut-up बिगरा गया था उससे मैंने analyze करके data को यहाँ पर find out करके एक जगा compile करके दे रखाऊं तो इसका लगभा लग आपको तय है कि अगर कोई SC कच्चा है SC कच्चा उसका 2000 तक भी अगर रैंक है UR में ठीक है और वह SC कच्चा से बिलोंग करता है तो इसको कहीं न कहीं यहाँ पर UR से ही इसको मिल जाएगा बक्तियापु कॉलेज यह भी CSC ब्रांच मिल जाएगा तो इस तरीका साथ का अलाटमेंट है अगर कोई बच्चा ST कच्चा से अगर उसका रैंक 2000 तक में है तो इसको भी मिल जाएगा यहाँ पर जो है कि बक्तियापु कॉलेज मिल जाएगा 250 तक ही उसका रैंक मैक्सिमम जा सकता है CSC के लिए यह बक्तियापु कॉलेज के बात करें तो इस तेकर से अगर EBC का कोई रखता है लेकिन इवार रैंक उसका 450 के आसपास है पांस अभी होगा तो चलेगा लेकिन 450 के आसपास ही रहना चीए ज्यादा आसपास भी नहीं मतल 10-15-20-50 तक बढ़ सकते हैं लेकिन लग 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 इसी के आसपास रहेगा तो उसको यह पर्टिकलर कॉलेज के लिए अलॉर्ट किया जा सकता है ठीक है इसके साथ हमनों बात करें कि अगर EWS का कोई बच्चा है तो उसका 350 तक इवार रैंक है लेकिन वह काटेगरी कॉ होती है उसके बात है तो अगर कोई भी गॉल्स के टेगरी है जिनका यहां पर रैंक बना हुआ आर्सी से चार सो तक बना हुआ तो यह पर्टिकलर ब्रांच सी वाला जो ब्रांच सी अगर लेना चाहिए बक्तियार्पुल कॉलेज में तो उनको अराम से मिल जाएगा अगर यह पर्टिकलर के मिल जाएगा ठीक है लेकिन ओगर क्यां जेए कि मग्छे-टेगरी से मग्यवराश मिल जा लॉक है यह को मैं चाहता हूं मुझे तो उसके लिए आपको नंगो इस पार्टिकलर बात को यह तो इस रैंच मैंने नाम रखा है पियोर वाइज रिग तो अग का मतलब यह होगा है कि आपको particular उस category में जिस category से आप बिलोग करते हो उस category में आपका कितना rank है तो इसके लिए देखें यहाँ पर यूर की फोर जरूत नहीं पड़ेगी तो इसको मैंने क्रस्ट कर रखा है अगर SC से आप बिलोग करते हैं तो अगर 120 rank तक आपका SC में rank मना इस बात करते हैं 120 तक आपका rank है तो बक्तियाप को करज में आपको SC मिल जाएगा इस बात का आप लोग ध्याना सकते हैं इवी सी में आपका rank में बता रहा हूं और इधर राइंग में बता रहा है यह यह वार से था बट यह पर्टिकुलर किसी category से बिलोग करते थे तब का rank था लेकिन इधर क्या है कि पर्टिकुलर उस category से आपको allotment हो सकती है अगर इस टाप से आपका rank रहा तो यहां पर RCC का rank नहीं बनता है तो इसको मैंने क्रॉस कर रहा है तो आपको यह कॉलिज बक्तियाफों इंजिनी कॉलिज में आपको CSE आपको इजली मिल जाएगा त तो यह category से और UR से दोनों से आपका allotment होता है तो मैंने दोनों को consider कर रहा है और कैसे आपको देखना यह चीज मैंने आपको समझा दिये तो उमीद करता हूं कि आपका allotment कैसे होता यह पूरा process समझेंगे आप फिन allotment का time पे कौन सा particular college का CAC के लिए particular कितना rank का cut up जा सकत यह वह काफी हाई जाता है particular मैं यहां पर CSE की बात कर रहा हूं ठीक है CSE के लिए मैं specialization form में भी बात कर रहा हूं मैं proper CSE pure CSE की की बात कर रहा हूं तो अगर pure CSE आपको branch चाहिए अगर आप UR से belong करते हो तो आपका UR में rank अगर 80 कासपा से है तो आपको यह college मिल सकता है अगरपूर college में आपर CSE branch आपको मिल जाएगा ठीक है इसी तकर से बात करें आपर ST category के लिए तो आपको 15-50 तक भी rank है तो आपको एजली मिल जाएगा EBC के बात करेंगे तो देखोंगे यहाँ पर 250 के अंदर में आपका rank है तो आपको यह college मिल जाएगा CSE particular branch के लिए CSE branch के लिए आप लो बागवकुर इंग को चूच कर सकते हो अगर आपका UR rank है जो के 250 के अंदर में है और आप EBC के डेई से belong करते है तो नहीं तो अगर से भी विलाउन करती है तो वह अगर 600 तक भी उनका rank है तो अगर अपलाई करते हैं आप भगतियापूर college को स्री यह भागलपूर college को तो आपको यहाँ पर यह college मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है particular रहा हम बात करेंगे particular एक category wise rank की बात करेंगे pure category के तो आप देख सकते हैं चार सब पचास तक भी आपका rank बनता है तो आपको यह भागलपूर engineering college में आपको CSE college आपको जो की मिल सकता CSE ब्रांग EBC की बात करते हैं EBC में बहुत कम reservation होती है जिसके बासे आपको 60 यहाँ पर आएगा और AACC कि यहाँ पर कोई बात नहीं करते हैं AACC अगर इधर से आप चानल तो जा सकते हो तो यह मैंने बात किया है भागलपूर college की क्या कटा जा सकती है proper CSE के लिए इसी तिकर से हमाँ सबसे पहला and most important and demanding भी होती है वह होती है government engineering college गड़ा ठीक है जी इसी गड़ा होती है तो गया का अगर हम लोग रैंक के बात करते हैं तो इसमें भी आपको 400 तक चाहिए आपका रैंक तब ही आपको यह college मिल पाएगा proper CSE ब्रांच के लिए बात कर रहे हैं लोग करते हो अग लिकिन आप SC category से हो तो आपको मिल जाएगा और यह 25 सा rank है यह मैं बता रहा हूं बार-बार आपको की war rank है देखिए आपर युआ rank से बात कर रहे है इसे इवार rank रैंक के category wise में बात कर रहा हूं बीसी से हो तो आपको मिल जाएगा आपको पांस सा पचास तचाहिए एक पर आपको ना कोई आपका पचेग्री भी रहे गा तभी यह को लॉट किया जा सकता है ठीक है और यह डाटा काफी 100% जो है कि एकदम और नॉल मान के भी चल सकते हो जोंकि काफी एनलासिस के बाद यह चीजों को डिसकर में आप लोग के साथ कर रहा हूं और बात करें की प्योर लोगर हम बात करें कि के लिए दो साथ तक आपका रहेंक है प्योर तो आप यहां पर आपको यहां पर प्योर सी सी बिगरा मिल जाएगा सब्सक्राइब तो आपको 10 चाहिए 20 के लिए 230 चाहिए और इबी सी के लिए आपको 450 चाहिए और EWS के लिए 120 चाहिए और आज ही कोई हमाँ बात नहीं करेंगे तो यह गाया इंजानी कॉलेज की कटप थी पर्टुक्लर CAC के लिए इसी तरह कर से अगर हमनों बात करें और भी ब्रांच यहां पर और भी कॉलेज के लिए तो देखिए यहां पर आता है अगला मेरे पास डिसी दर्भंगा अगर दर्भंगा में आपको चाहिए सी पर्टुक्लर पांच करें तो मैं गलत नहीं बता सकता हूं आप लोको तो इसलिए मैं आपको डाटा को एड नहीं किया तो इसको मैंने क्रस्ट कर दिये अगर मुझे इस बार का अपड़िटर मीलेगा तो मैं आपको ग्रूप में सेंड कर दूँगा आप ग्रूप में एक बाच चेक आट जरूब कर लेए तो जो यह बच्चे आवी तो ग्रूप जयंदें किये वह जाकर करके फटाक से ग्रूप जोइन कर लेंगा लिंक में डे रखा है उसके बाद से बात करें दो बीशी के लि पर ब्रांच मिल जाएगा तो यह मैंने इवार से बात कर रखें ठीक है उसके बाद से पाट्टेग्री से आपको अलोट्मेंट चाहिए यह पाट्टेग्री के आपका रेंक का अंसार आप च्वाश्पनिंग करते हो तो इसका बात का ध्यान अगर से हो तो एक दो दो सो त सब्सक्राइब चाहिए और इवी सी सो तो दो सो पचाहिए और आर सीजी कि यहां पर बात नहीं कर रहें आर सीजी अलोड़ी हमनों इदर कवर कर चुके हैं तो यहां पर दरभंगा कॉलेज अफ इंगिनिंग कि यहां पर जो की रैंक वाज मैंने बता रखें पर्टुक्ल naval आप से क्यल् scaled से बिलॉंग करते हो और आपका रह्लय हลंग 407 कैज tyre coding यहां बैटा मुझे मिला नहीं तो मैं दे नहीं इक बात करते हैं अपर 1150 था क्वी आपका रेंक सब्सक्राइब करते हैं तो मिल जाएगा यहां पर तेरो सब पचास तक आपको मिल जाएगा आर्सी जी वाला जिन तो यह अच्छे जी से आर्सी जी का रैंक को ध्यां में रखते हैं लड़की लोगो चौरिश फिरिंग करना इसके सिवाएगा अब बात करें पर्टिक्लर के रैंक की तो देखिए ज़के एक सिपरः में आपका 350 तक भी रैंक है तक आपको यह कॉलेज मिल जागा इस्टी काडा यहां पर मिलाने मुझे बीसी की बात करेंगा तो आपी चार सबफ़चास रैंक तक भी आपको मिल जागा इबीसी की बात करें तो दो सब पचास तक और इव्योज के तीन से मुतिहारी में अगर जाना चाहते हूँ आप लोग प्राटिक्लर CAC ब्राच के लिए तो CAC ब्राँच के लिए अगर मुतिहारी का कॉट ऑप जाना चाहiłगा तो अगर आपका रैंक जो है कि МУЗЫКА cemeteryer 6000 दीक मतलब 100 के लिए गम भी को ऐगा पर ब्रांस यहां पर मिल जाएगा आपको एली मिल जाएगा अगर आपका रेंक जो की आपका 1000 तक है तो मिल जाएगा अगर पर्टिक्लर अपसटिकर बिलोग करते हो तो आपको यह सकता है उब PC के लिए बात करें तो ते रहो सो तक जा सकता है ठीक है तो यह था सकता है धो dings हो तो को specific तक के अंदर में particular एसी क्राइब है इस्ट के लिए यहां पर यहां पे दो सा तरह पना रेंक देखते और आपको करने हैं चुकि कि आपको यह कॉलेज मिल सके खिक है ऐसा नहीं कि ज्यादा रहने पर मिल जाएंगा तो उसका फाइद जरूरा है जैसे कि कोई बैच्च है उसको चाहिए और वो सोच रहे मुझे मिले तो देख सकता है आप पर 3500 तक भी रहेंगे तापको यह मत्यारी कोलेज हो जाता है तो आप इसको ध् आपको मिल जाए और यह मैं जो है नहीं कि इसी का सबका कट अब जाएगा जब मैं कट अफिसीली डाटा रिलीज होगा ना कट अब आपको दिखा दूँगा आप देख सकते हो यहां पर कि लगभा लबब सेम डाटा रहेगा तो इसके आसपा जो लोग भी लाई करते हैं वो चीज आप लोग चोईस फिलिंग में गलती ना करना ठीक है इसके सिवाए अगर हम लोग बात करें यहां पर कि अगर देखें हम लोग एम आटी जो की मुझापपूर इंसिचूट अप टेक्नोलोजी है इसमें पर्टिकलर बात करते हो यहां पर आई टी ब्रांच मिले तो अगर पर्टिकलर आई टी ब्रांच की बात करें तो अगर आपका रैंक जो है कि 70 के आसपा से इवर में तो आपको यह कॉलेज मिल सकता है एस से क्टेग्री में आपका सोलो सतक रैंक है तो मिल जाएगा कोई डाटा है नहीं था मेरे पास बीसी में सौ रैंक सौ के साथ हम बात कि पाइग्री वज में मुझे क्या मिल सकता तो अगर सकते से ब्लों करता पचास के अंदर में रांक है या अप तु पचास तक थक है तो आपको यह क्लिश में के ZIVE में सकता बलड़ को सब्सक्राइब 기 मेने बता दी अब देख की करते आपको मिलना है नहीं तो फिर किया ही चूज करके करोगे ठीक है इसके सिवार हम बात करेंगे एक और college है जिसके बारे में बात करते हैं हम लोग यहाँ पर तो आपका रहें तो आपका रहें तो आपको यह लड़की अगर इसी के बात करते हैं तो आपका रहें शताइस तक है ध्यान देजेगा शताइस तक है तो आपको यह college मिल सकता है अब ट्राई कर सकतो है इस्टिक डिगरी के बात करें तो आपको आठारहस तक में आपका रहेंगा तो यह college आपको एजली मिल जागा बीच के लिए बात करेंगे तो 670 तक आपका रहेंग है तो मिल जाएगा इवार से होना थे यह तो आपका रहें और पर्टिकॉलर एक कटेग्री भी आपका होन ठीक है तो यह आपका युवार से cut-up हो गया particular हम जो की category वाज़ बात करेंगे तो देखिए स्टी के लिए बहुत कम है पांच तक ही यहां पर मिल पाता है ठीक है अगर बिसी के लिए बात करते हैं 208 तक मिल सकती है और यह जो मैंने cut-up बता रहे प्यूर की category वाज़ बता रहे और यह आपका अंडर रैंक जो है की उन्रेजर्ब रहेंक है उससे आप लोग को जा सकते हो तो दोनों बता रहे रहे और रहें जो है की इस स्पेशल के सांसा अब को मैंने बता रहें कि इवार रहें कितना साहिए आपको पर्टिक्लर करिक्री में होते हो भी तो आपको मिल सकता है तो यह चौड़नी का यहाँ पर एड़ कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर रहेगा तो आपको यह पाइस तक भी रहेगा तो आपको मिल जाएगा और बात करना पर करना पर आपको रहें तो सब्सक्राइब चलेगा यहाँ पर यहां To तक भी आपका रहेंग है तो आपको मिल जाएगा तो ठैंक यू सो मच सभी को एंड अगर आप मुझे प्रसनली इंस्टा पर मेंसेज करतो कोई डाउट है तो अदरवाइज मैंने परजेंट कर दिया और मेरे नाम पंकज क्मार है और हैंगी सो मच कि आप लोग इतना टाइम दिया एंड मैंने टॉप टेंड कोलेज कि यहां पर जो कटप जा सकती है सीसी के दिये पर्टिकलर वो में डिसकस कर रहा है आपको वाट्सप गूरूप हमारा जौन कर लेते हो तो आपको वाट्सप यह पीडियाप मिल जाएगा जहां से आप लोग च्वास्टिक यहां से चीज़ों को ध्याह में रखते हैं अपना फिर भी ऑफिसल से कम भी नहीं पर चुकि जो ऑफिसल डाटा आया है उसी आपको इनलाइस करका आपको इंचीजों को पर्वाइड कर रहा है तो तब सभी को चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में